बदली हुई सास उमा आज सुबह से ही बड़ी तेजी से अपना काम निप्टा रही थी उसके पीछे की वज़े थी काफी खास थी उसको पूरे तीन साल बाद अपने माय के जाने का मौका जो मिला था काम करते वक्त वह काफी रिलेक्स थी क्योंकि सास उमा ने उसे कहा था कि कुछ दिनों तक दीपा जो कि उसकी ननन थी नहीं आने वाली है उसकी है एक ननन सौ के बरावर थी उमा साधी करके जब घर आई थी तब दीपा को अपनी बेहन की तरह प्यार करती थी क्योंकि उसे खुद की कोई बेहन नहीं थी सिंता नहीं थी। उससे जब जी, करता वहें अपने माय के चली जाती। और माय के वालों पर अपना हकुम चलाती। खास कर अपनी भावी पर। वही डुसाइड करती थी। वहां पर क्या खाना पकेगा। कोई गुहूमने जाएगा की नहीं। या जाएगा तो कहां जाएगा दीपा ही थी जो हर बार उमा को किसी ना किसी बहाने से अपने माय के जाने से रोक लेती थी लेकिन आज का दिन कुछ अलग था क्योंकि मा के कहने पर दीपा के पती ने उसके माय के जाने का इंतिजाम कर दिया था ट्रेन की टिकेट भी बुक हो चुकी थी सारा काम खतम करने के बाद उमा अपने पती के साथ अपना सामान लेकर गर के बाहर निकले ही थे कि सामने से दीपा आती हुई दिखाई दी दीपा जिसके मुँपर बड़ी सी इस्माइल और आखों में चमक थी वहीं दूसरी तरफ उमा की आखों में उसको देखकर पानी आ गया जो अब आंसु के रूप में जरकना वागी था भहिया भावी के पास आकर दीपा ने कहा क्यों भहिया कहां चले अपनी पतनी के साथ सेड सपाटा करने के लिए अपनी बहन को भूल गए क्या दीपा ने कहा कहीं सेड सपाटा करने नहीं तुम्हारी भहवी को माय के छोड़ने जा रहा हूँ अच्छा मैं आई और भहवी जाएगी क्या आपकी पतनी को मेरा आना पसंद नहीं है दीपा ने भहवी भहिया को टौट मारती हुए कहा मन में उदासी और आखों में नमी ली उमा पलट करके अंदर जाने लगी क्योंकि उसने मान लिया था कि इस बार भी दीपा की वज़े से उसके माय के जाना कैंसिल हो जाएगा लेकिन तब ही सामने से उसकी सास आई और बोली तुम दोनों अभी तक रेलवे स्टेशन नहीं गए क्या गाड़ी के पीछे दोड़ते हुई जाओगे दीपा बीच में टपकते हुए बोली यह क्या कह रही हो मा मैं आई हूँ और आप भावी को माय के भीज रही हो क्या आप आपको मैं इतनी खटगने लगी हूँ माने दीपा को डाड़ते हो का तेरा क्या है बेटा तेरे लिए यह माय का थोड़ी है यह तो तेरे लिए एक प्रवास इस्तल है जहां तु जब जी चाहे जब अपने सस्वराल में बोरियत महसुस करे आ जाती है लेकिन यह बेचारी तो ऐसा नहीं करती भलकि वह तो तब जब जाना चाहिए तब भी अपने माय के नहीं जाती इसलिए उसका अभी माय के जाना बहुत जरूरी है मैं तेरे या मेरे किसी और की वज़े से उसका इस बार माय के जाना बिलकुल रद नहीं होने दूंगी मैंने तो ऐसे ही कह दिया था मैं देखना चाहती थी कि मेरे ना आने से भाईया खुस होता है कि मुझे बोलाता है दीपा ने कहा हाँ हाँ क्यों नहीं कोई बुलाए या ना बुलाए परियाटन इस्तल पर तो हर कोई जा सकता है अब की बार मेरी बहु को उसके परियाटन इस्तल पर यानि कि उसके माय के जाने दे बेचारी ने सिर्फ अपने भाई की साधी देखी है और अब तो उसके भाई को बच्चा भी हो गया उसका मुह तक नहीं देखा उसने, उसे भी अपने हिससे का सुक भूगने दे। माने दीपा अटकारती हुए और उमा की सायद लेती हुए कहा। अपनी सास के मुह से अपने लिए ऐसे सब्द सुनकर उमा की आखे जलग गए। उसने अपनी सास को गले से लगा लिया। सास ने कहा, बहुत हो गया प्यार, जल्दी जाओ वरना ट्रेंच छूट जाएगी। अपनी मा का बदला हुआ रूप देखकर दीपा बहुत हैरान थी, उसे यकिन नहीं हो रहा था, कि यह वही मा है जो उसका हर कहां मानती थी, और हमेशा उसका पक्स लेती थी, चाहे बहुत सही हो या गलत, वही मा अपने मन में अपनी उस दोस्त को धन्यवाद दे रही थी, जो कुछ दिनों पहले उसके घर आई थी, और कुछ दिन रही थी, और जाते जाते उसकी आँके खोल गई थी, सहली ने उने बताया था, कि वह अपनी बेटी का मोहो छोड़ दे, वरना अपने बहु और बेटे के मन में अपनी इज़त खो देगी, बिना सोचे समझे, बिन पहसुस हुआ कि यह वह प्यारी मुश्कान है, जिसने उसने तीन सालों से नहीं देगी थी, सच ही तो है, माय का महलाओं के लिए परेश्टर निस्थली तो होता है, जहां वह अपने ससुनाल की सारी चिंता, टेंसन भूलकर उस दिन आराम से रह सकते हैं, दोस्तों वीडि